नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel study with ALISH ALEX पर। और आप जानते हैं हम अपने चैनल के माध्यम से ro aro की तैयारी करा रहे हैं और इसी कड़ी में आगे जुड़ते हुए हमारा आज का एक और वीडियो हो जाएगा और ये हो जाएगा मध्यकालीन भारतीय इतिहास से, ठीक है। और इसमें आपको मिल जाते हैं टोटल 50 प्रश्न जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू कर लेते हैं आज का हमारा वीडियो। मध्यकालीन भारतीय इतिहास से 50 Important Question आपको मिल जाते हैं। और ये हो जाता है हमारा आज का पहला क्वेश्चन, पैगंबर हजरत मोहम्मद का जन्म हुआ था। पैगंबर हजरत मोहम्मद का जन्म ये कब हो जाता है? तो ये हो जाता है आपका 570 ईस्वी में। 570 ईस्वी में मक्का में हो जाता है इनका जन्म और ये मक्का जो है ये सऊदी अरब में स्थित हो जाता है, ठीक है। 570 ईस्वी मक्का में जन्म, और जो इस्लाम धर्म के जो प्रवर्तक हैं वो भी यही हो जाते हैं हजरत मोहम्मद साहब, ठीक है। इतनी बात आपको इनसे याद रखनी है। इनकी मृत्यु अगर आपसे पूछी जाती है तो मृत्यु आपकी हो जाती है 632 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है। यही चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाता है। हिंद यानी भारत की जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का प्रथम बार प्रयोग किया था। प्रथम बार प्रयोग किसने किया था ये आपसे पूछा गया है। तो ये हो जाते हैं आपके अरब। अरबों ने जो है प्रथम बार हिंदू शब्द का प्रयोग किया था और भारत का जो हिंद नाम है ये सबसे पहले अरबों के द्वारा कहा गया था इसको हिंद। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, भारत पर पहला मुस्लिम आक्रमण किस वर्ष हुआ था? भारत पर पहला आपसे पूछा गया मुस्लिम आक्रमण किस वर्ष हुआ था। ये जो है सारे ऑप्शन आपके गलत हो जाते हैं, इनमें से जो है कोई भी नहीं। भारत पर जो सफल मुस्लिम आक्रमण था ये आपका हो जाता है 712 ईस्वी में, और ये किसके द्वारा किया गया था? तो ये मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा किया जाता है 712 ईस्वी में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। मोहम्मद बिन कासिम द्वारा सिंध की विजय कब हुई थी? सिंध की विजय आपसे पूछी गई है कब हुई थी मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा, तो ये आपकी 712 ईस्वी में हो जाती है। और 712 ईस्वी में भारत पर जो है सफल मुस्लिम आक्रमण ये भी आपका मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा हो जाता है 712 ईस्वी में। 5 नंबर हो जाएगा, भारत पर सर्वप्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन हो जाते हैं? सर्वप्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी आपसे पूछे गए हैं, तो ये हो जाते हैं आपके अरब। अरबों के द्वारा जो है सर्वप्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी ये हो जाते हैं। और भारत पर जो है सर्वप्रथम अरबों के जो मुसलमान थे उन्होंने आक्रमण किया था 636 ईस्वी में, ठीक है। सबसे पहले जो मुस्लिम आक्रमण है ये आपका हो जाता है अरबों के द्वारा 636 ईस्वी में, और सफल जो रहा था वो हो जाता है 712 ईस्वी में, ठीक है, मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा 712 में हो जाता है जो सफल रहा था, उससे पहले सफल नहीं हुए हैं।
चचनामा के अनुसार छठी और सातवीं जो शताब्दी में सिंधु देश की राजधानी क्या हो जाती है? छठवीं और सातवीं शताब्दी में सिंधु देश की राजधानी आपसे पूछी गई है, ये कौन सी हो जाएगी? तो ये हो जाती है आपकी अरोड़। अरोड़ राजधानी हो जाती है छठ सातवीं शताब्दी में सिंधु देश की। इनमें से कौन गजनी राजवंश का संस्थापक हो जाता है? गजनी राजवंश का संस्थापक आपसे पूछा गया है, तो ये हो जाता है आपका अलप्तगीन। अलप्तगीन हो जाता है गजनी राजवंश का संस्थापक। और ये वो क्वेश्चन है जो बार बार आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। निम्न में से कौन चंदेल शासक महमूद गजनवी से पराजित नहीं हुआ था? कौन पराजित नहीं हुआ था महमूद गजनवी से? तो ये हो जाते हैं आपके विद्याधर। विद्याधर हो जाते हैं जो महमूद गजनवी से पराजित नहीं हुए थे। ठीक है, इतनी भी आपको याद रखनी है। किस चंदेल राजा ने महमूद गजनवी का सामना किया था? कौन से चंदेल शासक हो जाते हैं जिन्होंने महमूद गजनवी का सामना किया था? तो ये आपके हो जाते हैं विद्याधर। विद्याधर ने महमूद गजनवी का सामना किया था और महमूद गजनवी को हरा दिया था। महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन हो जाता है? तो ये हो जाते हैं जो उतबी था। उतबी हो जाता है महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार। ठीक है, ये भी बात आपको याद रखनी है। और उतबी से भी काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं। और उतबी के द्वारा पुस्तक आपसे पूछी जाएगी कौन कौन सी हो जाएंगी, तो किताब उल यामिनी ये इसकी हो जाएगी। ठीक है, ये आपको याद रखनी है, किताब उल यामिनी। यहाँ से भी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। किताब उल यामिनी किसकी है? तो ये उतबी की हो जाएगी। और एक और हो जाएगी तारीख़ यामिनी। ठीक है, तारीख़ यामिनी ये भी आपकी उतबी की हो जाती है। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और इस तरह से जो है क्वेश्चन नंबर दस का करेक्ट आंसर आपका बी हो जाता है। नेक्स्ट हो जाएगा, पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन हो जाता है? पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान आपसे पूछा गया है, तो ये हो जाता है अलबरूनी। अलबरूनी हो जाता है पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान। अलबरूनी से भी आपके काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। महमूद गजनवी के महमूद गजनी के साथ भारत आने वाला प्रसिद्ध इतिहासकार कौन था? प्रसिद्ध इतिहासकार कौन था जो महमूद गजनी के साथ भारत आया था? तो ये हो जाता है आपका अलबरूनी। अलबरूनी है जो महमूद गजनी के साथ भारत आया था। और ये हो जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, अलबरूनी भारत में आया था। अलबरूनी भारत में कब आया था?
तो ये हो जाता है ग्यारहवीं शताब्दी के आसपास जो है भारत में आया था अलबरूनी। निम्नलिखित कथनों में से कौन अलबरूनी के संबंध में सही नहीं है? अलबरूनी के संबंध में कौन सा सही नहीं है ये आपको बताना है। और सही कौन सा नहीं है? ए आपका सही नहीं है, वह एक धर्मनिरपेक्ष लेखक था, ये जो है बात सही नहीं है और बाकी सभी सही हो जाती है। उसका ग्रंथ उस समय के जीवंत भारत में, भारत से प्रभावित था, ये करेक्ट हो जाता है। वह संस्कृत का विद्वान था, ये भी करेक्ट हो जाता है। और वह त्रिकोणमिति का विशेषज्ञ था, ये भी करेक्ट हो जाता है। लेकिन ए जो है ये आपका करेक्ट नहीं है। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर भी कर दें। और इसकी फ्री पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे Telegram और WhatsApp चैनल से भी जुड़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। निम्नलिखित में किसने महमूद गजनी के हमले के बाद सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण कराया था? पुनर्निर्माण किसके द्वारा कराया गया था सोमनाथ मंदिर का, ये भी आपको बताना है। तो ये हो जाते हैं आपके भीमदेव। भीमदेव के द्वारा पुनर्निर्माण किया गया था जब महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था। और एक कब की बात हो जाती है, ये आपकी 1025 ईस्वी की बात हो जाती है, ठीक है, 1025 से 26 की बात हो जाती है। महमूद गजनी ने सोमनाथ मंदिर पर हमला किया था। किसने एक तरफ संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के निर्गत किए थे? एक तरफ संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के निर्गत किसके द्वारा किए गए थे? तो ये हो जाते हैं आपके महमूद गजनवी। महमूद गजनवी के द्वारा एक तरफ सिक्के के जो एक तरफ है वो संस्कृत मुद्रा लेख के साथ चांदी के सिक्के निर्गत किए गए थे। ये हो जाता है नेक्स्ट क्वेश्चन, मोहम्मद गोरी को सबसे पहले किसने पराजित किया था? मोहम्मद गोरी को सबसे पहले किसके द्वारा पराजित किया गया था? तो ये हो जाते हैं आपके मूलराज सेकंड। मूलराज सेकंड के द्वारा मोहम्मद गोरी को सबसे पहले पराजित किया गया था। और ये कब पराजित किया गया था? तो ये आपका हो जाता है 1178 ईस्वी में मोहम्मद गोरी को सबसे पहले पराजित किया था मूलचंद सेकंड ने, मूलराज सेकंड ने। मोहम्मद गोरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया था? मोहम्मद गोरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया था? तो ये हो जाता है आपका चंदावर का युद्ध, और ये ग्यारह सौ चौरानवे में हो जाता है चंदावर का युद्ध, और मोहम्मद गोरी ने जयचंद को इस युद्ध में पराजित कर दिया था। निम्नलिखित में कौन सा राजा मोहम्मद गोरी द्वारा चंदावर के युद्ध में पराजित किया गया था? क्वेश्चन वही है और कई तरह से जो है एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछता रहता है। पूछा गया है आपसे राजा मोहम्मद गोरी द्वारा चंदावर के युद्ध में पराजित किया गया था, वो कौन सा राजा हो जाता है? तो ये हो जाता है आपका जयचंद। जयचंद को मोहम्मद गोरी के द्वारा चंदावर के युद्ध में पराजित किया गया था और ये क्वेश्चन जो है ro aro की परीक्षा में ही पूछा गया है।
किस मुस्लिम शासक ने सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी थी? किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी थी, ये आपको बताना है। तो ये हो जाते हैं मोहम्मद गोरी। मोहम्मद गोरी के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी थी। भारत में मोहम्मद गोरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया था? प्रथम अक्ता प्रदान किया था किसको किया था, यह आपसे पूछा गया। प्रथम अक्ता किसको प्रदान किया गया था? मोहम्मद गोरी के द्वारा। तो ये हो जाते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक को प्रथम अक्ता प्राप्त किया गया था मोहम्मद गोरी के द्वारा। और ये अक्ता क्या हो जाता है, यहाँ से भी हम थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं। इस काल में राजस्व संसाधन सुल्तान और उसके सामंतों के बीच वितरित कर दिए जाते थे और जिन क्षेत्रों का राजस्व सीधे सुल्तान को जाता था वो खालिसा हो जाते थे, जबकि जो क्षेत्र सामंतों के बीच बांटे जाते थे उनको इक्ता कहा जाता था। ठीक है, ये हो जाता है आपका इक्ता जो मोहम्मद गोरी के द्वारा कुतुबुद्दीन ऐबक को दिया जाता है। दिल्ली सल्तनत का कौन सा सुल्तान लाख बख्श के नाम से जाना जाता था? लाख बख्श के नाम से जाना जाता था दिल्ली का कौन सा सुल्तान, ये आपको बताना है। तो ये हो जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श के नाम से जाना जाता था और ये उसकी उदारता थी, उसकी उदारता के कारण कुतुबुद्दीन ऐबक इतना अधिक दान करता था, वो इतना अधिक दान करता था कि उसको जो है लाखों का दान देने वाला लाख बख्श कहा जाने लगा। ठीक है, इसलिए जो है उसको लाख बख्श कहा जाता था। कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद तथा अढ़ाई दिन का झोंपड़ा क्रम से स्थित है, ये कहाँ हो जाएगा? अढ़ाई दिन का झोंपड़ा और कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद ये कहाँ स्थापित हो जाती है, स्थित हो जाती है, ये आपको बताना है। तो ये हो जाती है दिल्ली और अजमेर में। कुव्वत उल इस्लाम जो आपकी मस्जिद है ये आपकी दिल्ली में हो जाती है और अढ़ाई दिन का झोंपड़ा कई बार आपसे पूछा जाता है, ये आपका अजमेर में हो जाता है। निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया है? किसके द्वारा निर्माण में योगदान नहीं दिया गया है कुतुब मीनार के? तो ये हो जाते हैं गयासुद्दीन तुगलक। इन्होंने जो है कुतुब मीनार के निर्माण में अपना योगदान नहीं दिया है। बाकी कुतुबुद्दीन ऐबक हो जाते हैं, इल्तुतमिश हो जाते हैं और आपके फिरोज शाह तुगलक हो जाते हैं। इन सभी का योगदान हो जाता है कुतुब मीनार में। कुतुब मीनार किसके द्वारा पूरा किया गया था? कुतुब मीनार को किसके द्वारा पूरा कराया गया था?
तो ये हो जाते हैं आपके इल्तुतमिश। इल्तुतमिश के द्वारा कुतुब मीनार के निर्माण को पूरा कराया गया था। दिल्ली का वह प्रथम सुल्तान कौन था जिसने नियमित सिक्के जारी किए थे तथा दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित कर दिया था? दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित कर दिया था, वो कौन सुल्तान हो जाता है दिल्ली का? तो ये हो जाते हैं इल्तुतमिश। इल्तुतमिश हो जाते हैं जिसने नियमित सिक्के जारी किए थे और दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी भी घोषित कर दिया था, वो आपका इल्तुतमिश हो जाता है। और अगर अभी तक आपने हमारे पिछले बारह महीने का उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, हमारे चैनल पर आप विजिट करेंगे, वहाँ आपको टॉपिक वाइज सभी वीडियो भी मिल जाएंगे और वहाँ स्पेशल करंट अफेयर की वीडियो भी आपको मिल जाएंगी। और ये करंट अफेयर आपका जनवरी से दिसंबर तक का हो जाता है और इसमें लगभग आपको ढाई सौ से तीन सौ क्वेश्चन मिल जाते हैं जो पिछले बारह महीने के होते हैं और आपकी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। निम्नलिखित में कौन सी इल्तुतमिश के राज्यकाल में सल्तनत की राजधानी थी? निम्नलिखित में कौन सी इल्तुतमिश के राज्यकाल में सल्तनत की राजधानी थी? सल्तनत की राजधानी कौन हो जाती है इल्तुतमिश के काल में? तो ये हो जाती है दिल्ली। दिल्ली हो जाती है इल्तुतमिश के राज्यकाल में सल्तनत की राजधानी। सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और इसमें आपको टोटल पचास के आसपास क्वेश्चन मिल जाएंगे, सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सल्तनत के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने सर्वप्रथम अपनी राजधानी दिल्ली स्थानांतरित कर दी थी? दिल्ली स्थानांतरित कर दी थी अपनी राजधानी, तो ये आपके हो जाते हैं इल्तुतमिश। गुलाम का गुलाम किसको कहा जाता था? गुलाम का गुलाम किसको कहा जाता था, ये आपसे पूछा गया है। तो ये हो जाते हैं इल्तुतमिश। इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम कहा जाता था। क्यों कहा जाता था? क्योंकि मोहम्मद गोरी के गुलाम थे कुतुबुद्दीन ऐबक, और कुतुबुद्दीन ऐबक ने इल्तुतमिश को खरीदा था, इसलिए इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम कहा जाता था। ठीक है, इस इसलिए इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम कहा जाता है। निम्नलिखित में कौन इल्तुतमिश का प्रतिद्वंदी नहीं था? प्रतिद्वंदी कौन सा नहीं था इल्तुतमिश का? तो ये हो जाता है मलिक अल्तुनिया। मलिक अल्तुनिया प्रतिद्वंदी नहीं था, बाकी सभी जो हैं ये मन इल्तुतमिश के प्रतिद्वंदी हो जाते हैं। निम्नलिखित में कौन मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासक हो जाती है? मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासिका कौन सी हो जाती है? तो ये हो जाती हैं रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान हो जाती है मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासिका, और ये बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस के आसपास की बात हो जाती है। ठीक है, इतना भी आपको याद रखना है। रजिया सुल्तान पहली जो है महिला शासक हो जाती है मध्यकालीन भारत की।
मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खां भारत की उत्तर पश्चिमी सीमा पर निम्न में से किसके काल में आया था? निम्न में से किसके काल में आया था मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खां? तो ये भी आपके इल्तुतमिश हो जाते हैं, इन्हीं के काल में आ जाता है चंगेज खां भारत की उत्तरी। दिल्ली का कौन सुल्तान मंगोल नेता चंगेज खां का समकालीन हो जाता है? चंगेज खां का समकालीन कौन सा हो जाता है? तो ये भी आपका इल्तुतमिश हो जाता है, जो चंगेज खां का समकालीन हो जाता है। किसके शासनकाल में मंगोल प्रथम बार सिंधु के तट पर देखे गए थे? सिंधु के तट पर देखे गए थे मंगोल पहली बार। तो ये हो जाता है आपका इल्तुतमिश। इल्तुतमिश के शासनकाल में मंगोल प्रथम बार सिंधु के तट पर देखे गए थे। चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया था। चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया था। तो ये हो जाते हैं इल्तुतमिश के शासनकाल में चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया था। इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया था। किसको नियुक्त किया था इल्तुतमिश ने बिहार में अपना सूबेदार? तो ये हो जाते हैं मलिक जानी। मलिक जानी को इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया था। दिल्ली के किस सुल्तान के विषय में कहा जाता है कि उसने रक्त और लोह की नीति अपनाई थी? ये भी क्वेश्चन जो है ट्रेंडिंग हो जाता है और कई बार आपकी परीक्षाओं में पूछा जाता है। रक्त और लोह की नीति किसके द्वारा अपनाई गई थी? तो ये हो जाते हैं बलबन। बलबन के द्वारा रक्त और लोह की नीति अपनाई गई थी। अपनी शक्ति को समेकित करने के बाद बलबन ने भव्य उपाधि धारण की थी। कौन सी उपाधि धारण की थी बलबन ने? तो ये हो जाती है जिल्ले इलाही। जिल्ले इलाही की उपाधि धारण की थी बलबन ने अपनी शक्ति को समेकित करने के बाद। ईश्वर के रूप को जिल्ले इलाही कहा जाता है। निम्नलिखित में से किसने भारत में प्रसिद्ध फारसी त्योहार नौरोज का आरंभ करवाया था? नौरोज का आरंभ करवाने वाला कौन हो जाता है? तो ये हो जाता है आपका बलबन, जिसने भारत में प्रसिद्ध फारसी त्योहार नौरोज का आरंभ करवाया था। निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने गढ़मुक्तेश्वर की मस्जिद की दीवारों पर अपने शिलालेख में स्वयं को खलीफा का सहायक कहा था? खलीफा का सहायक कहा था, तो ये भी आपका हो जाता है बलबन। ठीक है, बलबन ने गढ़मुक्तेश्वर की मस्जिद की दीवारों पर अपने शिलालेख में स्वयं को खलीफा का सहायक बताया था।
कौन सा सुल्तान नया धर्म चलाना चाहता था किंतु उलेमा लोगों ने उसका विरोध किया था? कौन सा हो जाता है जिसने नया धर्म चलाना चाहा था? तो ये हो जाते हैं अलाउद्दीन खिलजी, जिन्होंने नया धर्म चलाना चाहता था, लेकिन किंतु जो नया धर्म चलाना चाहता था और उलेमा लोगों ने उसका विरोध किया था। और इस अलाउद्दीन खिलजी की आपसे जो है उपाधि भी पूछी जा सकती है। तो सिकंदर सानी की जो उपाधि है ये अलाउद्दीन खिलजी ने धारण की थी, सिकंदर ए सानी। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। सिकंदर ए सानी की उपाधि धारण की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। दिल्ली के किस सुल्तान ने सिकंदर सानी की मनोपाधि धारण की थी? सिकंदर सानी की मनोपाधि धारण की थी, तो ये भी आपके अलाउद्दीन खिलजी हो जाते हैं। रानी पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन की चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है। उनके पति का क्या नाम है? उनके पति का क्या नाम हो जाता है? तो उनके पति का नाम हो जाता है राणा रतन सिंह। ठीक है, राणा रतन सिंह रानी पद्मिनी के पति का नाम हो जाता है। हजार दीनारी नाम से किसे जाना जाता था? हजार दीनारी के नाम से किसको जाना जाता था? तो हजार दीनारी के नाम से मलिक काफूर को जाना जाता था। क्यों जाना जाता था? कि मलिक काफूर को हजार दीनारी के नाम से इसलिए जाना जाता था क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी गुजरात विजय के दौरान उसको प्राप्त किया था एक हजार दीनार देकर। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और इधर आपकी सूची एक हो जाती है, इधर आपकी सूची दो हो जाती है। कौन सा किससे संबंधित हो जाता है ये आपको बताना है। रणथंभौर की बात करेंगे तो रणथंभौर ये आपका हमीर देव से संबंधित हो जाता है। चित्तौड़ की बात करेंगे, चित्तौड़ आपका राणा रतन सिंह से संबंधित हो जाता है। देवगिरी आपकी राजा राय रामचंद्र से संबंधित हो जाती है। और गुजरात की बात करेंगे, यह आपका कर्ण देव से संबंधित हो जाता है। ठीक है, इस हिसाब से ए का तीन हो जाएगा और ए का तीन केवल एक ही ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी में। ठीक है, बी का चार हो जाएगा, सी का दो हो जाएगा और डी का आपका एक हो जाता है। और इस हिसाब से डी जो है ये आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। कि सुल्तान के काल में खालिसा भूमि अधिक पैमाने में विकसित हुई थी? अधिक पैमाने में विकसित हुई थी वो कौन से हो जाती हैं? तो ये हो जाते हैं अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी के काल में राजस्व और लगान व्यवस्था का मुख्य उद्देश्य शक्तिशाली और निरंकुश राज्य की स्थापना करना था। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और इसी के समय जो है खालिसा भूमि अधिक पैमाने पर विकसित की गई थी।
किस सुल्तान ने जमीन में फसल की नपाई का आधा राजस्व के रूप में दावा किया था? आधा राजस्व के रूप में दावा किया था, तो ये आपके हो जाते हैं अलाउद्दीन खिलजी। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी हो जाता है जिसने जमीन में फसल की नपाई का आधा राजस्व के रूप में प्राप्त करने का दावा किया था। निम्न में से किस सुल्तान ने बाजार सुधार लागू किए थे? बाजार सुधार किसके द्वारा लागू किए गए थे? तो ये हो जाते हैं आपके अलाउद्दीन खिलजी, इनके द्वारा बाजार सुधार लागू किए गए थे। निम्न मुस्लिम बादशाहों में किस एक ने मूल्य नियंत्रण पद्धति को पहली बार लागू किया था? पहली बार लागू किया था वो कौन हो जाते हैं? तो वो भी आपके अलाउद्दीन खिलजी हो जाते हैं, जिन्होंने अपने सल्तनत में बाजार नियंत्रण या मूल्य नियंत्रण पद्धति को लागू किया था। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है और इस तरह के क्वेश्चन बार बार आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते रहे हैं। बाजार कीमतों को नियंत्रित करने के अलाउद्दीन खिलजी के प्रयास ने क्या किया था, ये आपको बताना है। तो ये आ जाते हैं, बहुत सफलता उन्होंने प्राप्त की थी। जो बाजार कीमतों को नियंत्रित करने के अलाउद्दीन खिलजी के प्रयास ने बहुत सफलता प्राप्त की थी। निम्नलिखित में से किस मध्यकालीन शासक ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली की प्रारंभ किया था? सार्वजनिक वितरण प्रणाली को प्रारंभ किया था, तो ये भी आपके अलाउद्दीन खिलजी हो जाते हैं। ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा सार्वजनिक वितरण प्रणाली को आरंभ किया गया था। सल्तनत काल में सार्वजनिक वितरण प्रणाली किसके द्वारा प्रारंभ की गई थी? किसके द्वारा प्रारंभ की गई थी? तो ये भी आपके अलाउद्दीन खिलजी हो जाते हैं, जिनके द्वारा सार्वजनिक वितरण प्रणाली लागू की गई थी। घरी अथवा गृह कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? घरी अथवा गृह कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान, तो ये भी आपका अलाउद्दीन खिलजी हो जाता है। निम्नलिखित में किस सुल्तान ने अपने साम्राज्य की सीमाओं की सुरक्षा हेतु एक विशेष सेना नियुक्त की थी? एक विशेष सेना जो है नियुक्त की थी, तो ये कौन हो जाते हैं? और ये भी आपके अलाउद्दीन खिलजी हो जाते हैं, जिन्होंने साम्राज्य की सीमाओं की सुरक्षा हेतु एक विशेष सेना का गठन किया था। ठीक है, और ये क्वेश्चन भी आपसे ro aro की परीक्षा में 2021 में ही पूछा गया है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर भी कर दें और हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक भी आप कर सकते हैं और हमारे Telegram और WhatsApp चैनल से जुड़ने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए नमस्कार।